जहेन भाईयों, भाईयों किया केरन लाँच हो रही है 15 फरवरी को, MUV सेगमेंट में एक और एडिशन होने जा रहा है, गाड़ी टोटल 8 कलर आप्शन के साथ अविलेवल होगी, गाड़ी के अंदर टोटल 6 एरबैक्स अविलेवल कराए जाएंगे, गाड़ी के फ्रेंट में ही 4 सेंसर लिए जाएंगे, और LED DRL होगा, गाड़ी फ्रेंट लोग काफी अच्छा होता है, ग्रिलिंग का काम काफी अच्छा किया गया है, गाड़ी के अंदर की बात करें तो 10.25 इंचीज का इसमें टच स्क्रीन अविलेवल कराए जाएगा, गाड़ी में फर्स टाइम डाउन्विल ब्रेक कंट्रोल सिस्टम इंट्रोड्यूस करा जा रहा है, जिससे की हिली एरिया में गाड़ी को कंट्रोल करना और इजी होगा, गाड़ी के रियर पाइकिंग सेंसर्स अविलेवल होंगे, जो कि सभी वेरियंट्स में होंगे, गाड़ी में डिस्क ब्रेक अविलेवल होंगे, जो कि सारे इसके टायर्स में एविलेबल होगी 16 इंचिस का इसका वील होगा 15 इंच का इसका वील होगा गाड़ी की मिडल सीट की बात करें तो गाड़ी की मिडल सीट में फर्स टाइम एक और चीज एड़ की जा रही है जो कि इसकी left seat पर एक button available होगा इसको दवाने से ही वो पूरी seat fold होकर automatically hold हो जाएगी और अगर वो system काम नहीं करता है तो उसके optional एक manual system भी इसमें already दिया गया है गाड़ी में अंदर Bose का music speaker दिया गया है second और third row में AC vents दिये गए है गाड़ी का जो engine की बात करें तो petrol और diesel engine दो तरह के engines इसमें available होंगे petrol engine और diesel engine में 1.4 liter और 1.5 liters के engine होंगे manual and automatic transmission दोनों मिलेंगे गाड़ी total 144 Nm का torque generate करेगी और 4500 RPM है seat capacity की बात करें तो 7 seat capacity इसमें होगी fuel capacity इसकी 45 liters की बताई जा रही है गाड़ी में chrome का काम काफी अच्छा किया गया है गाड़ी का interior काफी खुबसूरत है गाड़ी का जो estimated price है एक showroom वो 12 से 18 अभी कहा जा रहा है बाकी गाड़ी के launch होने पर exactly पता लगेगा गाड़ी अंदर से अच्छी दिखती है और इसका टॉप वेरियंट होगा वो लगभग 20 अराउंड पर सकता है एस बर्दा जो feedback है गाड़ी बैक से भी काफी अच्छा लुग देती है गाड़ी एक अच्छा option है थैंक्स वर वाचिंग प्ली सब्सक्राइब